नमस्कार मित्रों, स्वागत है Go Bharat पर और मैं आपका साथी भवानी सिंह। आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे, मैं भी अच्छा हूँ। मित्रों, मैं आज आया हूँ Shree Roopam Goshala बाला सती जी, जो जोधपुर ज़िले में बाला गांव है। जोधपुर से लगभग सिक्सटी किलोमीटर है और बिलाड़ा कस्बे से लगभग थर्टी किलोमीटर है। तो जोधपुर से जो बिलाड़ा नेशनल हाईवे नंबर 112 है, उस हाईवे के 10 किलोमीटर हाईवे से अंदर की साइड में ये बाला गांव पड़ता है, जहां पे एक बहुत ही प्रसिद्ध बाला सती जी बाप जी का मंदिर है। और मंदिर से बिल्कुल लगती हुई और कहूँ तो मंदिर परिसर के अंदर ही गौशाला है, बहुत ही बढ़िया गौशाला है। और वर्तमान में अभी लगभग सत्तर अस्सी के करीब godhan है। और इस गौशाला में बहुत ही बढ़िया नस्ल की थारपारकर गायें और कुछ राठी गायें भी मुझे दिखी यहाँ पे। देखिए सामने ये मंदिर है और मंदिर के बिल्कुल क्लोज में और ये पीछे की साइड का है, तो यहाँ पे आप देखेंगे तो गौशाला भी बिल्कुल लगती हुई है। और यहाँ पे बहुत ही अच्छी शानदार व्यवस्था मंदिर प्रशासन की तरफ से कर रखी है। गायों के लिए जो आ, जो काऊ शेड बना रखे है वो यहाँ पे पक्का निर्माण कर रखा है और अच्छी खासी हाइट भी ले रखी है, तो ठंडा भी होता है क्योंकि गर्मियों के दिनों मित्रों ये पश्चिमी राजस्थान में होने की वजह से गर्मी भी काफ़ी होती है। और गौशाला में काफ़ी बाड़े भी है। आज बारिश होने की वजह से थोड़ा सा कीचड़ है, लेकिन व्यवस्था बहुत ही अच्छी कर रखी है। सामने देखिए आप ये गिर का नंदी, जो एक बात मुझे यहाँ की अच्छी नहीं लगी मित्रों, इसके बारे में अपने कमेंट अपनी राय भी कमेंट बॉक्स में जाके ज़रूर मुझे बताइए। जो अब अगर हम हर नस्ल पे, देसी नस्ल पे गिर के नंदियों का उपयोग करते जाएंगे तो कहीं ना कहीं हम दूसरी नस्लों का नुकसान ही कर रहे हैं। आप देखिए सामने थारपारकर नस्ल की गायें हैं और अगर थारपारकर नस्ल के ऊपर हम गिर के नंदियों का उपयोग करेंगे तो हमें वो रिजल्ट नहीं मिल पाएगा जो हम चाहते हैं। हालांकि ये जो नंदी है, तीन नंदी मैंने देखे थार ये गिर नस्ल के, बहुत ही अच्छी अपनी नस्ल में बहुत ही अच्छी आ, क्लास के नंदी है, लेकिन इनका यहाँ पे उपयोग नहीं हो सकता है क्योंकि जो आगे आने आने वाली जो आ, इन गायों की जो संतति होगी वो मिक्स ब्रीड में हो जाएगी, तो वो किसी काम की नहीं रहेगी। हालांकि दूध तो अपन ले सकते हैं, लेकिन सिर्फ दूध से भी नहीं, नस्ल की शुद्धता भी ज़रूरी है। गौशाला की बिल्डिंग भी काफ़ी बड़ी और मैसिव स्ट्रक्चर है और चारा की भी और हरे चारे की भी यहाँ काफ़ी अच्छी व्यवस्था है जो मंदिर प्रशासन चला रहा है। हालांकि ये बात मैंने जो गिर नंदियों की जो मंदिर की व्यवस्थापक है उनके नॉलेज में लाई है ये बात, और मैंने उनसे कहा भी है कि अगर हम हालांकि गिर नंदी वो गुजरात से ख़रीद कर भी लाए, लेकिन उनको मैंने बताया कि इससे नस्ल का नुकसान होगा और जो जो नस्ल की गाय हैं उसी नस्ल का नंदी उपयोग करेगा तो हमें बहुत ही बेहतर परिणाम मिलेंगे। और साथ में मित्रों, इस गौशाला में जो गोबर का उत्पादन होता है उससे बहुत ही अच्छा और बड़ा जो गोबर गैस का प्लांट है, जो मंदिर के उपयोग के लिए गोबर गैस काम आती है, बहुत ही बड़ा प्लांट यहाँ पे लगा रखा है। तो जब कभी भी मौका मिले तो ज़रूर मंदिर में आप आकर आप दर्शन भी कीजिए और साथ में गौशाला का ज़रूर विजिट कीजिए। और इसके बारे में आपकी क्या राय है मित्रों, जो मिक्स ब्रीड के बारे में जो जाने अनजाने में हम गलती करते हैं, हालांकि मंदिर प्रशासन की इसमें इंटेंशनली उनकी कोई गलती नहीं है, आ, लेकिन वो क्या है कि गिर मैनिया होने की हर आ, मतलब देसी गाय मतलब लोग गिर को ही समझने लगे हैं, तो उस वजह से ये गलतियां कहीं कहीं हो रही है। तो इसके बारे में ज़रूर अपनी राय कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइए। धन्यवाद मित्रों।